हेलो एब्रिवान दस ज्यार श्वानी माम आज की वीडियो में वी आ गॉइंग डिस्कुस अबाउट दा एम्स नॉसिंग में ओफीशल वेबसाइट पर जो इसका प्रोस्पेक्टस अभी लेटिस्ली अपडेट हुआ है 2024 का उसके अंदर क्या-क्या चेंजिस हैं 23 और 24 में क कितनी नई सीटIES हैं कौन enacting phenomenal वी आप लोगों किया उप्डेयो में अगर मेरे चानल पर आज उप्स्क्राइब कर ले न वाली जिटने भी PCV related students के लिए इंप्रेंस एक्जाम होते ही ही उनके बार में आप लोगों को अप्डेटीड अप्डेड़ को मिलेगा अप्डेड़ इस चानल के ऊपर सो हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं आप लोगों को यहां पे पूरा का पूरा पुरा प्रोस्पेक लास्ट में क्या था लास्ट यर क्या था इस यर क्या है वो सारी इंफोमेशन में आप लोगों को देने वाली हूँ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना क्योंकि अगर आप लोग एम्स नॉसिंग एक्जाम के लिए प्रिपेर कर रहे हैं तो यह आप लोगों के लिए ज मेरे ही चानल पे एम्स नॉसिंग सेलेक्शन बाच मैंने स्टार्ट किया है जिसकी क्लास अमानी डेली 10 एम पे होती है गुगल मीट पे हम लोग उन क्लास को कंड़क्त कर रहे हैं इसके लिए स्टेप्स क्या है आप लोगों को डिया हुआ है आप लोगों को रिच आउट करेगी जितनी भी अपडेट्स आप लोगों को बतारेगी कैसे आप लोगों कर सकते हैं क्या कि आप लोगों को बेनेफिट्स मिल सकते हैं वो सारी इंफोमेशन आप लोगों को मिल जाएगे, so let's start the video, so बच्चो मैं आज अब लुगों को दिखाने वाले हूँ आपका AIMS का प्रोस्पेक्टर्स, चो कि आप लुगों को यह कुछ ऐसा दिख रहा है, अब इसके अंदर आप लुगों को क्या क्या चीज से ध्यान देनी है, कैसे कैसे है, वो सब मैं आप कैंच, आपको इसमें, फॉस्पेस भी कुछ नहीं है, यह, this is the very important बच्चो, बहुत important है, इसको बिल्कुल मिस्मत करना, इसको मिस्केवेरा, नेक्सपेश भी नहीं सकते, क्या इनोंने बता है हुआ है, देको धान समझना, रजिस्ट्रेशन हमको पता है, 5th of March से स्टार्ट क्लोजिंग डेट जो है, वो है आपकी 4th of April, ठीक है, आप लोगों ने अपना basic registration कर दिया है, वो accept हुआ है, नहीं accept हुआ है, सिर्फ 4th April तक ही बता चलेगा, obviously 4th April तक होगा तो हो गई, अब यह, नेक्स चीज यह लिखके दे रहा है, जो हमारे बहुत सारे बच्चों को प् आपने अपना category गलत कर दिया, बहुत सारे बच्चे मुझे बोल रहा है, मैं मैंने signature की जगा पे thumb impressions लगा दिया, मैं मैंने category certificate यह, कुछ भी problem है, बहुत सारी गलतिया, बच्चों में को एक चीज समझ नहीं आती है, मैं आप लोगों को हर एक चीज बिलकुल live यहां पे समझ कि कैसे basic registration करना है, code generate कैसे करना है, final registration तक कैसे पहुचना है, एक एक चीज मैं आपको बता रही हूं, still मेरे वीडियो का comment section आप लोग देखो कि इतना भर चुका है complaint से, कि मैं मुम से यह नहीं हो रहा है, मैं मुम से यह नहीं हो रहा है, every day I am receiving more than 100 messages on my WhatsApp, कि मैं मुम से यह गलत और generation करना है, still you are making mistakes, तो इस में में कुछ नहीं कर सकती हूं, अगर आप यह वाली गलतिया करने हो तो यह चीज़े आप लोगों को धिहान देना है, मैं इसको पेज को थोड़ा सा छोटा कर देती हूं, so that आप लोगों को यह चीज़े विजबल हो जाए अच्छे से, let's have a look here, yeah, okay, तो यह सब आप लोगों को यहाँ पर पता चल रहा है, अब निक्स शीज़ आप लोगों को क्या देख रहा है, I think dates के सामने, मेरा वीडियो ग्लाश कर, yeah, अभी बिल्कुल पाफेक्ट है, correction आप लोगों को पता चल गया, correction कब से कब होने वाला है, 4th April से 6th April तक आप आप लोगों को करेक्शन विंडो ओपन रहने वाली है, ठीक है, निक्स शीज़ आप लोगों तेखेंगे, अब भाई प्रोस्पेक्टर की बोल रहे हैं, हमने 12 मार्च में ने आया है, 15 मार्च में आया है, यह फिर बोलता है कि फाइनल स्टेटास एक्सेप्ट और रिजिक करना है, सिर्फ कौन बच्चे जिनका बेसिक रिजिस्ट्रेशन एक्सेप्ट हो चुका है, और उसके लिए लास्ट डेट है 12 अप्रेल, बलकुल दिहां से समझ लेना, 12 अप्रेल तक ही आप फीस सब्मिट कर सकते हो वह बच्चो, फाइनल स्टेटर्स जो है, आपका एप् अप्रेल, ठीक है, एडिमिट कार्ड कब आएगा, 31st of May में आएगा, 31st of May में बीसी नर्सिंग वालों के लिए, अगर पैरमेडिकल है, उसका आएगा 14th of June में, यह धिहान रखना है, एम्स नर्सिंग की जो टेट है, वह 8th of June है, अब यहां पे बहुत बड़ा चेंजी हु होगा, तो वेबसाइट पर सेंग की एम्स का जो एग्जाम है, वो कब होने वाला है, वो जलाई में होगा, लेकिन प्रोस्पेक्टर में दया, सेंग की 22 जून को होगा, तो एम्स परामेडिकल के डेट चेंज कर दी है, यहां पे, अब हमें नहीं बता हमको वेबसाइट व जून में होगा, ठीक है, हो सकता है, वो जलाई में कर दे, करेक्शन कर दे, हमने प्रोस्पेक्टर के अंदर, पॉसिबिलिटी है, बट हम लोग उस चीज को लेकिए नहीं जलेंगे, क्लियर यहां तक, सब को समाझ आ गया है, हर एक चीज, मैंने बता दिया है, अब आ जात अब इसके लावा एक और बहुत अच्छी नियूज है अगर आप लोगों ने देखा मेरे बहुत सारे बच्चों के मेसेज आ इसको लेकर मैं इसको लेकर इसको लेकर क्या था लास्ट एर तक एम्स परमेडिकल का एक्जाम सिफ और सिफ डेली में होता था सब एक सेंटर अब अब एम्स परमेडिकल भी अलग-अलग सेंटर में अलग-अलग स्टेट्स में कंड़क्ट कराया जाने लग गया है जैसे नर्सिंग का इंडरेंस एक्जाम होता था ऐसे कि परमेडिकल का अलग-अलग जगा पे होने लगा है यह आप लोगों को तिहन रखना है ठीक है बह आपको पता है जन्रल के लिए OBC के लिए 2000, SC के लिए 1600, ST के लिए 1600, PWD के लिए कुछ नहीं है यह सारी के सारी इंफॉर्मेशन है देख लेना यह संसिंग के लिए अगर रजिस्टर कर रहे हो तो इस वीडियो को आप लोगों के लिए देखना बहुत जागा ज़रूरी है सारे परमेडिकल कोर्स के लिए कि क्या उनके अंदर आपको पढ़ाई करनी है कैसा उनका सेलरी स्ट्रक्चर है हर एक चीज अगर नहीं देखा है तो जल्दी से जाओ मेरे यूटिब चानल पर पुरानी वीडियो में आपको मिल जाएगा इम्स परमेडिकल कोर्स सेलरी यहां तक क्लियर हो गई है कि आप लोगों को कैसे क्या करना है परमेडिकल मैंने आपको बता दिया अब आ जाते हैं हम थोड़ा सीट्स को लेके तो बिटा देखो यहां पर परमेडिकल की सारी सीट्सी नोगे बताया हुआ है इफ वांट क्या पर्टिकुलर्ली कोई भी को सेलेक्ट कर रहे है तो उस कोर्स के अंदर आप देख लेना कि आपकी कित्ती सीट्स अवलेबल है जैसे एंस जेली के अंदर आप देखोंगे ऑप्तोमेडिकी जनरल कैट्ट्री की 9 सीट्से टोटल 24 सीट्स अवलेबल है MRIT की 11 सीट्स सारी इंफर्मिशन मैंने आप लोगों को ती हुई है पुटानी वीडियो में तो देख लेना विल्कुल सबके सब यह है अब आ जाते हैं थोड़ा सा नर्सिंग के लिए बिकोज यह वीडियो जो है मैं स्पेशली नर्सिंग वाले बच्चे बिलिए बना रह से इस एपकी 265 सीट्स एड़ी है कौनी सा मिलिए रहा हैं हमारे पाथ एम्स पतालग जाएगuestosं जिसके 60 सीट्स एड़ी हैं बोहोत जादा इंपॉटन्याशन अप dispersed माम इससे हमारा क्या फाइदा है जब आप लोग लोग इंस एक्जाम देखिया जाओगे पिर आपको रिजल्ट आगे काउंसलिंग तो काउंसलिंग के टाइम पे जो नहीं है नहीं है इनकी जो कट आफ है बहुत कम जाएगी तो हम अपनी चॉइस प्रेफरेंस जो बच्चे कम जिन बच्चों का स्कूर्ट कम आएगा उनके जोइस प्रेफरेंस में हम इन इन इंस को सबसे पहले रख देंगे तो उनको मिल जाएगा है ना ट्रिक तो यह सारी के सारी चीज़ आप जब काउंसलिंग करेंगे तब मेरी हल्प आप लोगों को मिलेगी तो वीडियो को उसी ही लिए संबस्क्राइब जुरूर करके रखना है सबस्क्राइब करके रखोगे तबी आप लोगों के चीज़े पता चलेंगी कि कम मार्ख में है कैसे रिजिस्टर कर सकते हैं clear यह बाकी तो आप लोगों के लिए कुछ इंपर्टन निया अब हाँ यह बहुत इंपर्टन लिटरली बहुत जादा इंपर्टन यह नहीं तो कुछ नहीं क्या है अगर आप बाप एसी नर्सिंग के लिए प्रिपार कर रहें ठाक्या एक अप एक क्यांडी डेट है तो हर एक OBC क्यांडी डेट का जो सर्टिफिकेट है OBC का वह 9th June 2023 से लेके 8th June 2024 की बीच की डेट का ही बना होना चाहिए अगर ऐसा नहीं होगा तो आपको इंस से बहार नहीं निकाल देंगे क्या करेंगे वह आपकी जो काउंसलिंग है उसको एसा OBC लाकर आपको नहीं मिलेगा तो इस डेट को रख लो अभी टाइम है नहीं अपडेट है अपडेट करा लो एट जून के बाद कर आओगे तो कोई फाइदा नहीं होगा अभी कराना पड़ेगा OBC वाले बच्चे ध्यान से समझना अब आजाओ जारा वाले वाले बच्चे हमारे जून 2024 की वीच की डेट का ही बना होना चाहिए पुराना जो है छोड़ थो भाही एक अप्रिल से लेके अब आप हो लोगे माम अभी है तो फॉर्म फिल करना है तो बिट अभी सर्टिफिकेट मांग भी नहीं रहे है आपसे तो फिर क्या यह प्रॉब्लम है तो अब धिहा कि अभी सर्टिफिकेट वाला आपके पास बन के आचाहिए डन यहां तक यह था हमारे पास इन्फोर्मेशन इसके रिगार्डिंग अब आ जाते हैं जरा हम लोग हमारे सिलिबस को लेके तो बिटा यह वाली चीजी तो देख़ों आपको पताईए कि आप लोग लोग होना चाहिए आप लोग जो बॉन है वो 31 दिसब्बर 2024 से पहले आप 17 के हो जाने चाहिए मतलब जो 2nd January से पहले पहले बॉन हुए है 2008 से जन्वरी से पहले पहले बॉन सारे बच्चे अलिजीबल है मतलब इट मेंस 2007 के हर एक 2007 पूरे साथ कभी भी जर्म होगा आप लिजीबल यह ध्यान रखना है यह हो गया हमारा क्लियर जिल्च मोवन टो दा निक्स्ट पाइंट अभी हाँ प्यार बीसी नर्सिंग के लिए यह पोस्ट बेसिक के लिए बता रहे हैं हमकोच यह नर्सी के लिए एसपीर के लिए और सिफ और सिर्फ फीमेल केंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं अब बात आती है सिलिबस की तो बिटा एक इंपोर्टेंट चीज़ एक किसी बी चैनल पर ट्रस्ट कर जेके लेकिन ट्रस्ट करना ओफीशियल अपडेट के ऊपर सिर्फ ओफीशियल अपडेट के ऊपर आप एमस नसिंगे 2023-2022-2021 कोई भी प्रोस्पेक्टस उठाके देख लो उन्होंने कभी भी आपको जैसे होता ना नीट के अंदर आता है नीट का जो प्रोस्पेक्टस आता है उसमें खु पूझ सकते हैं इसलिए यहां पर इन नंबर ओफ एप्लिकेंट्स बहुत कम बिलता है क्योंकि यहां पर कोई आईए नहीं है से लिपस में लेकिन अगर आप ट्वेल्थ क्लास में तो इतनी बेसिक नॉलिश्ट तो एमस के पास भी है कि फ्रेश जो सेलिबस होता हो या तो सब से जादा फ्रेश कहीं होता है तो इसिक्स्टी फाइप परसें यहां पे ट्वेल्थ का सेलिबस पूशा जाता है रिस्ट आपका इलावंद कशेर में लिए आपका फोकस त्वेल्थ की सेलिबस पर ओना चाहिए लेकिन इलावंध को इगनोर नहीं करना है यह बच्चे नहीं करोगे यह भी आपको ध्यान लखना है तो सेलिबस को लेकर बहुत इंपोर्टन चीज मैंने आप लोगों को यहां पर बता दी है कि सेलिबस के लिए कोई अब आज आते हैं हम जरा सिटीज के उपर तो यह दी ज्यादा सिटीज जिनकी अंदर एम्स एक्जाम कराएगा गोहाटी पत्नार राइपू चंदिगर डेली बेंगलोर यह सब सिटीज है अब पेपर पाटन एम्स नर्सिंग के अगर आब बात करेंगे 30 एक्वेशन फिजि सिर्फ तीन सब्जिक्ट थाएगे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो अगर आप PCM के स्टुडेंट थो PCM वाले बच्चे भी एप लाइगर सकते हैं पे PCM वाले बच्चे भी एम्स परामेडिकल के अंदर जा सकते हैं यह बहुत इंग्ट चीज है बिटा टीक है कैंडिडे क्लो है कब उमाने चाहोगे आपके ज़नरल के वाले बच्चे तो 50% होने चाहिए एडिवीएश के 45% ओबीसी इतना स्कुर मताब आउट ओफ दा हंडर आपको 50 स्कोर अगर आपका है 50 प्लस स्कोर है तो लिट के लिस्ट आती है ना उसमें आपका नाम आएगा और जिस्ट प्रफ्चा क्वालिफाइड लिस्ट में आम आजाता है वहीं बच्छा काउंसलिंग के लिए इलिजिबल होता है तरह नहीं है कि तुद्ध के बच्छा नहीं लिए जाता है तब यह है कि आपका 50% से जादा सकोर होना ही होना यह हो गया हमारा और यह पोस्ट बेसिक की इंफरमिशन है आपका सीट अलोटमेंट यह सब मैं आप लोगों को काउंसलिंग के टाइम पर समझाऊंगी इसमें आप लोगों को परिशान नहीं होना है विल्कुल भी और मैंने आप लोगों को क्या टिकरी सर्टिफिकेट का डे अगर आप होस्टल की बात करेंगे तो चार साल का जो फीस है आपका 100 रुपीज लगेगा अगर आपने इंस्टिट्यूट के कोई डिक्रिमेंट को तोड़ वोड़ दिया होस्टल की सिक्योरिटी चार्जिस वन थाउजन है जोकी रिफंडेबल है या लाइडरी के अगर 50 रुपीज आपके लगेंगे अब यह होस्टल फैसिलिटी किस को मिलेगी है ध्यान रखना है नेक्स्ट में बताते है कि होस्टल एक्कमेड़ेशन किसको मिलेगा तो बिटा अगर आप चाहते हैं पीस्ट नर्सिंग कंड हमाई स्पेशली गर्ल स्टूडेंट तो गल्स स् इक्जाम है होस्टल एक्कमेड़ेशन दिया जाएगा बट कंपल्सरी नहीं है एमस रिषिकेश और एमस विबी नगर इन दो एमस को चोड़के बागी हर एक एमस में आपको ऊस्टल मिलेगा बोस्ट बेसिक नर्सिंग वाले बच्चों को कोई होस्टल एक्कमेड़ेशन नहीं दिया जाएगा यह चीज आपको धिहान रखनी है तिक है इन केस को पहने डिस्पूट जो आपका अगर बाइचंज किसी स्टूडेंट है कोई कोई प्राबलम है तो उसका होस्टल सुप्रेटेंडेंट होगा उसका फाइनल डिसीशन ही मारा जाएगा तो यहां तक म बढ़ गए हैं तो इसका माता हमारे चांसे भी बढ़ गए हैं अब इसमें जाने को और हम सीट कितनी वी हो बच्चे बोलेंगा बारा सौरा होंडी तो सीट है हम कहां इतने बच्चे मिलाएं बटा एक सीट हम लेके रहेंगे अगर आप अपने अंदर यह कॉंफिडेंस ल है लेकिन कभ जब आप उसके लिए हाड वर करोगे सूरज खुद जलता है आपको रोश्णी देने के लिए तो आपको अगर चपकना है तो आपको जलना पडेका अब जलना वो मत सोच लेका है हैं जलना बोल थे जलना हाड वोल और जलना इस तो यह वाली चीजे आपको धिहान रखनी है इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट रहता है comment section open है you can openly share your comments as well as video अच्छी लगे तो थोड़ा बौत motivation माम को भी दे दिया करो थोड़ा बौत compliments भी मिल जाया करे telegram join कर ले ना as well as मुझे instagram पे भी सब के सब बच्चे फोलो कर ले ना चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर देना विगोज मैं अपनी वीडियो का जब एनलाइटिक सेखती हूँ ना यहां तक अगर वीडियो देख ले तो अच्छा ही लगा होगा ना आप लुग मेरे साथ 20 मिनिट रुक्यों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ठीक है तो मिल दे हम लग नेक्स वीडियो में बाबाई